China की तरफ से यह कहा गया कि चीन युद्ध नहीं चाहता है, लेकिन बिना लड़ाई लड़े चीन जीत जाएगा। आखिर चीन बॉर्डर पर ऐसा क्या प्लान कर रहा है जिससे वह बिना लड़ाई के जीत जाएगा? एक्सपर्ट्स ने किया बड़ा खुलासा। वहीं जापान और भारत में अभी-अभी संधि ही हुई है, लेकिन जापान ने शुरुआत कर दी। क्या अब सीधे जापान करेगा चीन पर हमला? दूसरी तरफ भारत और रूस मिलकर बना रहे हैं ब्रह्मोस को और भी ज्यादा ताकतवर। इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक बड़ी पुरानी कहावत है, चोर उचक्का चौधरी कुटनी भई प्रधान। भारत में एक समय ऐसी ही सरकारें थी जिसमें चोर उचक्के ज्यादा थे। चीन जैसे खतरे को 1971 में भी देखने के बाद भारत की उन सरकारों ने कोई खास तैयारी नहीं करी। ये तो पिछले 5-6 साल हैं जिसके बाद भारत की सरकार जो नई यानी कि मोदी सरकार ने रक्षा क्षेत्रों में बड़ा बदलाव किया, जिसका नतीजा यह है कि आज चीन के सामने हम लोग न सिर्फ टिक पा रहे हैं बल्कि उसके ऊपर हावी भी हो रहे हैं। नहीं तो अभी तक अगर पिछली सरकार रहती तो सरेंडर कर चुकी होती और जमीनें भी दे चुकी होती। रक्षा क्षेत्र में आगे बढ़ते हुए भारत और रूस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस के लिए एक नए वेरिएंट को बना रहे हैं। नई मिसाइल दुश्मन देश के अवाक सिस्टम को मार गिराने में कारगर होगी। अवाक सिस्टम को उसके साइज और वजन के हिसाब से भारी और मध्यम श्रेणी के विमानों के ऊपर लगाया जाता है, ताकि इनकी मदद से अंदर बैठे ऑपरेटर्स एक निश्चित दूरी तक हवाई जहाजों और मिसाइलों की उड़ान पर नजर रखते हैं। पहले ब्रह्मोस को बेचने की इजाजत दे दी रूस ने और अब भारत के साथ मिलकर ब्रह्मोस का वह वेरिएंट तैयार कर रहा है रूस, जो कि बहुत ही खतरनाक होने वाला है। जो नई मिसाइल होगी वह एक साथ कई निशानों को साधने में सक्षम होगी और भारत के स्वदेशी हल्के लड़ाकू विमान तेजस को इस मिसाइल के एयर वेरिएंट के साथ लैस किया जाएगा। वैसे भारत और रूस पहले से ही इस सुपरसोनिक मिसाइल की रेंज 290 किलोमीटर से बढ़ाकर 600 किलोमीटर करने की योजना पर भी काम कर रहे हैं। इस मिसाइल की रेंज बढ़ने से भारत की मारक क्षमता में भी बढ़ोतरी होगी। ब्रह्मोस कम दूरी की रैमजेट इंजन युक्त सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसे पनडुब्बी से, पानी के जहाज से, लड़ाकू विमान से या जमीन से दागा जा सकता है। और ऐसा कहा जा रहा है कि ब्रह्मोस के एयर लॉन्च वर्जन को जल्द ही सुखोई थर्टी एम के आई और स्वदेशी एलसीए तेजस विमान पर लगाया जाएगा। इन विमानों के कई बार इस मिसाइल का फायर टेस्ट किया जा चुका है। वहीं दूसरी तरफ भारत ने वह फैसला ले ही लिया है जो कि चीन को हराने के लिए बहुत ही जरूरी है और आने वाले समय में भारत को महाशक्ति बनाने के लिए भी जरूरी है। और अब दुनिया भारत की टेक्नोलॉजी की ताकत भी देखेगी। अभी तक जो चीजें हम लोग फिल्मों में देखते थे, जैसे कि स्टार वार्स की मूवी में देखते थे, लेजर बीम और ऐसे हथियार जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती थी, वो सब अब सच होने वाला है। अब भारत के डीआरडीओ ने उस हथियारों को बनाने का शुरुआत कर दिया है जो कि अभी तक सिर्फ कल्पना थी या बेहद शुरुआती स्थिति में थी। भारत का प्रसिद्ध काली हथियार जो कि मैग्नेटिक फील्ड और माइक्रोवेव्स की एक भयानक तरंगों का समूह खड़ा कर देता है, वह तो मात्र एक झलक है। अब जो भारत करने जा रहा है वो उससे कई गुना ज्यादा कदम में आगे बढ़कर ऐसे अकल्पनीय हथियारों को बनाने की सोच रहा है जिसको पूरी दुनिया पहली बार देखेगी। डीआरडीओ ने डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स से जुड़े हाई एनर्जी लेजर्स और हाई पावर माइक्रोवेव्स के घातक हथियारों को विकसित करने का फैसला कर लिया है। डीआरडीओ ने फैसला किया है कि पहले चरण में बनेंगे 100 किलोवाट के लेजर्स हथियार, जिनका टारगेट रेंज होगा 6 से 7 किलोमीटर और दूसरे चरण में बनेंगे 15 किलोमीटर से ज्यादा रेंज वाले। वैसे आपको बता दें, इन हथियारों को इस तरह से बनाया जा रहा है कि दुश्मन की कोई भी टेक्नोलॉजी हो, कोई भी विमान हो या ड्रोन हो, जो भी इसके रास्ते में आएगा सब जल भुनकर खाक हो जाएगा। भारत ने अमेरिका से 3 गुना ज्यादा ताकत वाले हथियारों पर काम करना शुरू कर दिया है, जो कि बहुत जल्द भारतीय बेड़े में शामिल हो जाएगा। वैसे आपको बता दें, पहले भारत इन बातों को छिपा कर रखता था, लेकिन अब भारत सरकार की सशक्त नीति ही है कि भारत अब बड़े ही आत्मविश्वास के साथ इनके बारे में बात भी करता है और दुनिया को बताता भी है। वहीं दूसरी तरफ ग्लोबल टाइम्स ने दावा करा है कि चीन लड़ाई लड़ना नहीं चाहता है, लेकिन चीन बिना लड़े जीत जाएगा। आखिर ऐसा क्यों? अब इसके बारे में एक्सपर्ट की राय है कि 3 बार पटकनी खाने के बाद जिनपिंग बहुत ही ज्यादा झल्लाया हुआ है और सीमा पर कुछ ऐसी बड़ी प्लानिंग कर रहा है जो कि भारत के लिए बड़ा ही खतरनाक हो सकता है। ऐसा कहा जा रहा है कि सीमा पर कोरोना का इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसकी वजह से भारत में बिना लड़ाई लड़े सीमा पर भगदड़ मचाने की साजिश है चीन की। लेकिन इस बार भारतीय फौजें भी तैयार हैं उसके इस तरह के किसी भी हथियार का जवाब देने के लिए। दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर आ रही है जापान से। चीन अभी ताजा तरीन गुंडा बना है, लेकिन उससे पहले जापान अपनी गुंडई दिखा चुका है। वह तो द्वितीय विश्व युद्ध में हिरोशिमा और नागासाकी की वजह से और अमेरिका के प्रयोग की वजह से जापान के हाथ बंध गए। अमेरिका ने जापान के साथ एक पैक्ट साइन करा जिसमें कि उसने जापान को अपनी सेना नहीं रखने के लिए कह दिया और यह कह दिया कि सुरक्षा जापान को अमेरिका मुहैया कराएगा, वरना जापान एक समय जिस तरह चीन आज कर रहा है उस तरह से अपने विस्तारवाद पर पूरा का पूरा ध्यान लगाए हुए था और जापान के आगे कोई टिकता नहीं था। ऐसे में अब उसी जापान ने वापस से अपने गुंडई वाले फॉर्म में आने का फैसला ले लिया है और जापान ने अब वो कर दिया है जो चीन सपने में भी नहीं सोच सकता है। आखिर जापान ने क्या किया है, आइए जानते हैं। आज तक जापान के एयर स्पेस पर घुसता था चीन का विमान, लेकिन नए प्रधानमंत्री के ऐलान के बाद भारत के आर्मी चीफ से बात करी जापान के रक्षा मंत्री ने और उसके बाद लिया बड़ा फैसला। और अब ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि कहीं पूर्वी चीन में जापान न कर दे हमला, क्योंकि जापान की फाइटर जेट चीन के एयर स्पेस में घुसी और टोह लिया। यह पहली बार हुआ है अब तक में। आपको वैसे बता दें, जापान की वायुसेना बड़ी ही दमदार है और जापान की वायुसेना पर पूरी दुनिया भरोसा करती है। ऐसे में भारत और जापान अगर मिल जाते हैं तो चीन के छक्के छूट जाएंगे। बिना अमेरिका की भी ये दोनों शक्तियां चीन को धराशायी करने में सक्षम हैं। आपको क्या लगता है, सीमा पर कोरोना जैसी किसी चीज का इस्तेमाल कर सकता है चीन? कमेंट कर अपने विचार जरूर रखें।